Hello everyone, this is Shubham Grover and welcome back to SSC Abhinay Maths. Guys कैसे हैं आप सभी? आ जाइएगा सेशन के अंदर और मिलकर सभी स्टूडेंट्स एक बारी शेयर भी कर दीजिएगा क्लास को, ताकि अपनी क्लास सभी तक बहुत अच्छे से पहुंच जाए। क्लियर है भाई? तो चलते हैं अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हमारा टॉपिक है साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स, जो कि हाँ आप लोग बेसिकली देखते हो कुछ अपने आसपास और कुछ जो है वो आप लोगों को पढ़ने पड़ते हैं। मतलब आसपास कैसे से आप डॉक्टर के पास देख लोगे, या फिर अगर हम बात करते हैं अपनी गाड़ी में, अपने कार के अंदर, बाइक के अंदर देख लोगे, तो कुछ ये हैं जो हम लोग डेली यूजेस में या फिर डेली हम इन चीज़ों को देख रहे हैं। बट ऐसे कुछ और इंस्ट्रूमेंट है जो कि हम लोग नहीं इस्तेमाल करते, बट हाँ हम उनके बारे में जानते भी हैं और पहचानते भी हैं, बट स्टिल वो हम लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं। क्लियर डिफरेंस ये है। तो चलते हैं क्लास को स्टार्ट करते हैं अपनी। तो सबसे पहले आप लोगों को पता ही है कि कल ये बैच जो है आप लोगों का इंग्लिश का प्रैक्टिस बैच वो स्टार्ट हो जाएगा, लाइव हो जाएगा एप्लीकेशन पर। और जिस भी स्टूडेंट ने एनरोल नहीं करा है, kindly enrol in this batch. Clear? Okay, so हम कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे जो आप लोगों से बार बार एग्जामिनर जो है वो पूछता है। सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। अच्छा मैम मेरा पेमेंट हो गया। एक बार आप नंबर जो आप लोगों को दिया गया है उस पर कॉल करके अपनी प्रॉब्लम जो है वो बता सकते हैं, क्वेरी जो है वो बता सकते हैं आप अपनी, जिससे क्या होगा, जिससे आप लोगों की प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट हो जाएगी, आपको अगर क्लासेस नहीं मिल रही हैं तो। तो स्टूडेंट्स देखते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं अपने इंस्ट्रूमेंट्स की, तो इन्होंने हमारे जीवन को काफ़ी ज़्यादा आसान भी बना दिया है ना, इजी बना दिया। कोई चीज़ हमें मेजर करनी है या फिर कोई चीज़ को हम लोगों ने जानना है, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए बारिश आई तो हमें देखना है कि भाई कितने एम mm की, कितने मीटर, कितने मतलब कितना उसका बेसिकली हम कह सकते हैं मेजरमेंट रहा है कि बारिश कितने मेजरमेंट या फिर कितने कितनी बारिश आई है, उसको अर्थक्वेक जो आया है वो कितना हम मैग्नीट्यूड से मेजर कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें लर्न करने के लिए बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आसान हो चुकी हैं, जो हम आज के टाइम पर डेली लाइफ में अपने इंस्ट्रूमेंट्स को, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स को यूज़ में लेते हैं। फिर अगर हम बात करते हैं भाई हम डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स पर, डिफरेंट डिफरेंट फैक्ट्स पर, डिफरेंट डिफरेंट आंकड़ों पर इनका क्या करते हैं, काम में, इनको काम में लेते हैं, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स के अंदर हम इनको वर्क में ले रहे हैं। सिंपल सी बात है, आसान बना दिया और डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में हम इसका इस्तेमाल जो है वे कर रहे हैं और डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स के साथ। तो कुछ इस प्रकार हम क्या पढ़ने वाले हैं, अपने इंस्ट्रूमेंट्स को पढ़ने वाले हैं। तो चलते हैं क्लास को स्टार्ट करते हैं। गुड आफ्टरनून, राधे राधे सभी स्टूडेंट्स को, है ना। क्लास को भी आप सभी लाइक करते चलिएगा साथ साथ। क्लियर? तो सबसे पहला इंस्ट्रूमेंट गाइस आप लोगों का आता है कौन सा, एल्टीमीटर। एल्टीमीटर की अगर हम बात करते हैं तो क्या ये आप लोगों की हाइट को मेजर करने के लिए कि कोई चीज कितनी ऊंचाई पर है, तो ऊंचाई वाली चीजों को मेजर करने के लिए, हाइट को मेजर करने के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? हम आप लोगों का क्या एल्टी मीटर, एल्टी मतलब बेसिकली एल्टीट्यूड को, हाइट को मेजर करने के लिए एल्टीमीटर जैसा या फिर एल्टीमीटर नामक क्या उपकरण और डिवाइस को हम लोग इस्तेमाल में लेते हैं। हर किसी की इमेज जो है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी, भाई ये इमेज और ये कैसा दिखता है। तो बेसिकली हम एयरक्राफ्ट वगैरह में, है ना, विमानों वगैरह में, जैसे कि एयरप्लेन उड़ते हैं तो कितनी ऊंचाई से उड़ रहा है एरोप्लेन, तो उसकी मेजरमेंट के लिए, उसकी हाइट के लिए इसको इस्तेमाल में लेते हैं। ठीक है भाई, ओके, सारे पढ़ाऊंगी, परेशान मत होइए। ओके, हाइट बेसिकली आप ये कह सकते हो कि भाई हाइट को मेजर करा जा रहा है। क्या भाई, हाइट को क्या किया जा रहा है, मेजर किया जा रहा है। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है अगला आप लोगों का आ जाता है गाइस एक और इंस्ट्रूमेंट, और वो क्या है आप लोगों का ऑडियो से रिलेटेड है। अगर मैं बात करती हूँ क्या है ऑडियो मीटर, जिसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं भाई, ऑडियो मीटर के नाम से हम जिसे जानते हैं। ओके, तो अगर मैं बात करती हूँ गाइस, ये इंटेंसिटी, तीव्रता किसकी भाई, ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए यूज में लिया जाता है और मेजरमेंट के लिए हम इसको क्या लेते हैं, इस्तेमाल में लेते हैं। जैसे हम चार पांच पढ़ लेंगे उसके बाद एक क्वेश्चन आएगा जो आप लोगों को क्या करना है, लगाना है। उसके बाद फिर हम कुछ पढ़ेंगे, उसके बाद फिर उन चार पांच में से एक क्वेश्चन आएगा जो आप लोगों को लगाना पड़ेगा क्लास के अंदर ही, जिससे आप लोगों को याद में रहेंगी चीजें। तो कॉपी में नोट डाउन जो है वो आप सभी इन सब चीजों को करते चलिएगा। ठीक है जी, आगे वेरी गुड वेरी गुड, चलें आगे अगले सवाल की तरफ चलते हैं। वह अगले अगर हम बात करते हैं इंस्ट्रूमेंट की तरफ, अगर मैं आप लोगों को लेके चलूं तो अगला कौन सा, ये याद रखिएगा, ध्वनि यानी कि साउंड की इंटेंसिटी को क्या किया जा रहा है यहाँ पर, मेजर्ड किया जा रहा है। क्लियर भाई? तो ये डिवाइस आप लोगों को इमेज में दिखाई दे रहा है कैसा है। अगला है गाइस आप लोगों का कौन सा, आ, बेसिकली जो इलेक्ट्रिसिटी या फिर इलेक्ट्रिक एनर्जी को मेजर कर जाए, है ना, क्या कर जाए भाई, इलेक्ट्रिक एनर्जी को क्या कर जाए, मेजर कर दे, मेजर कर जाए बेसिकली आप लोगों का एक्यूमुलेटर। क्या हो जाएगा भाई, एक्यूमुलेटर आप लोगों का एक डिवाइस है जो कि क्या करता है, आप लोगों की इलेक्ट्रिक एनर्जी को बेसिकली क्या करता है, स्टोर करता है। हमारी विद्युत ऊर्जा जो है वो बन रही है, वो स्टोर्ड भी हो रही है, तो वो स्टोर्ड करने वाला डिवाइस आप लोगों का यह हो जाता है। तो स्टोर द इलेक्ट्रिकल एनर्जी, क्या बोलेंगे हम लोग भाई, इसको क्या कर रहा है, संग्रहित कर रहा है, उसको बचा रहा है, उसको स्टोर कर रहा है फर्दर फ्यूचर में यूज के लिए। आवाज धीमी आ रही है भाई, एक सेकंड रुको, माइक जो है काफी नीचे भी लगा है। ठीक, अब तेज आ रही है, अब तेज आवाज, एक सेकंड रुकिएगा।
अब ठीक है, अब ठीक है आवाज। हाँ, स्टोर करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को आप लोगों की, ठीक है। मिल जाएगी पीडीएफ एस्पिरेंट आपको जो है एप्लीकेशन पे सारी की सारी पीडीएफ जो है वो डेली ही मिल जाती है। क्लियर? चलो ऑल ओके, नेक्स्ट। अब ये स्टोर्ड कर रहा है भाई आप लोगों का। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं या फिर अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं जो आप लोगों को पढ़ना है, वो क्या है आप लोगों का एमीमीटर। अब एमीमीटर काफी सारे स्टूडेंट्स जो होंगे भाई जिन्होंने क्या करा है, जिन्होंने नॉन मेड से इलेवन ट्वेल्थ करी है, है ना, और टेंथ में भी आप लोगों ने अगर आपको साइंस लैब के अंदर ले, ले जाया गया होगा और आप लोगों को एक्सपेरिमेंट्स वगैरह करवाए होंगे तो आप लोगों ने इसकी इमेज जरूर देखी होगी कि भाई क्या करता है ये, it measure the strength of the electric current, यानी कि भाई स्ट्रेंथ को मेजर कर रहा है ये आप लोगों का कि इलेक्ट्रिक करंट किस हिसाब से जो है वो फ्लो हो रहा है, कि कितनी तीव्रता से कितनी तेजी से जो है वो आप लोगों का इलेक्ट्रिक करंट बन रहा है और स्ट्रेंथ उसकी शक्ति को क्या कर रहा है, धारा की शक्ति को माप रहा है। क्लियर भाई? तो मेजरमेंट करने के लिए बेसिकली इलेक्ट्रिक करंट को ही, तो ये डिवाइस आप लोग ने देखा ही है, बाकी अगर नहीं देखा है तो आप क्लास के अंदर देख रहे हो। अब एक क्वेश्चन आ गया गाइस आप लोगों का, क्वेश्चन आंसर लगाने की कोशिश कीजिएगा। कहता है कि अल्टीमीटर क्या मापता है, क्या मापता है भाई अल्टीमीटर, आंसर देंगे आप सभी। हम्म, बहुत ही सुंदर। अल्टीमीटर जो है वो किस चीज की मेजरमेंट के लिए प्रयोग में लिया जाता है, आप लोग मुझे आंसर दीजिए। मैंने बोला था कि क्लास में आप लोगों के क्वेश्चन जो है वो बीच में ही आ जाएँगे, तो बताइए। हम्म, भाई मैंने बताया था मैडम हाइट को मेजर करेगा, है ना, किसको मेजर करेगा, हाइट को जो है वो मेजर कर जाएगा आप लोगों का। बेसिकली किसमें यूज में लिया जाता है, विमान वगैरह में, विमान की हाइट वगैरह को नापने के लिए, जिसको आप क्या कह दोगे, एयरक्राफ्ट कह देते हो। तो बेसिकली क्या है गाइस, हाइट एल्टीट्यूड को क्या करने के लिए, मेजर करने के लिए। तो राइट आंसर हमारा क्या हो गया, ए जो है वे हो जाता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी ने यहाँ पे दिया है। गुड आफ्टरनून सभी स्टूडेंट्स को। क्लियर भाई? अगले क्वेश्चन की तरफ या फिर अगले कुछ पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। तो अल्टीमीटर आप लोगों का ऊंचाई मापता है, समुद्र तल से कह लो या फिर आप लोग जमीन से कह लो। क्या किया जाता है, हाइट को मेजर किया जाता है। जो आप लोगों को समझाया है वही यहाँ पर आप लोगों के लिए लिखा हुआ है। ठीक भाई, आगे चलते हैं। कहता है आप लोगों से क्या, एनी एनीमोमीटर। अब ये क्या करता है, जितनी तेज से आ, जितनी तेजी से आप लोगों का बेसिकली हवा है, विंड, विंड को मेजर करने के लिए, उसकी वेलोसिटी को, उसके फोर्स को मेजर करने के लिए क्या किया जाता है भाई, एनीमोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। यह हवा के बल और वेग को मापता है, यानी कि फोर्स को और वेलोसिटी, वेलोसिटी किससे जुड़ी हुई है भाई, स्पीड से जुड़ी है, वेग से जुड़ी है, यानी कि गति से जुड़ी है। और किसकी गति की बात करी जा रही है यहाँ पे, हवा की गति की बात जो है वे करी जा रही है, विंड की, पवन की जो गति है उसके लिए बात करी जा रही है बेसिकली। और उसका भाई बल कितना है, उसका फोर्स कितना है। आप देखते हो कभी आप खड़े हो, कभी आंधी आ रही है, है ना, आप छत पे खड़े हो, तो क्या कहते हैं भाई, जो ज्यादा हल्का होता है उसको क्या कहा जाता है कि जेब में सिक्के डाल के या फिर कुछ डाल के खड़े होना, नहीं तुमको हवा जो है वो बहा के ले जाएगी। वो जो हवा है वो कितनी तेज चल रही है, उसका कितना फोर्स है। एक तो बहुत तेज हवा चल रही है, पेड़ बहुत तेज जल्दी से क्या कर रहे हैं, शेक कर रहे हैं। हम पेड़ों को देख के कह सकते हैं कि भाई बहुत तेज इसकी स्पीड है, और उसी तेज को हम कह सकते हैं कि जितनी तेजी से वो उसको प्रेशर दे रहा है, यानी कि बल आप लोग वहां पर देखते हो जो कि एक्सपीरियंस हो रहा होता है, वो आप लोगों का कौन से डिवाइस से होता है भाई, एनीमोमीटर से किया जाता है। आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है भाई। हाँ, विंड मेजरिंग के लिए यूज में लिया जाता है। मानसी नमस्ते, राधे राधे। क्लियर है भाई, है ना। ये तो मैंने एग्जाम्पल दिया था ताकि आप लोगों के माइंड में जो है वो हो जाए, है ना, जो हल्का होता ज्यादा कि बोला हवा में मत जाओ उड़ जाओगे तुम, है ना, ऐसे कैसे उड़ जाएंगे, अगला उड़ जाएंगे भाई, चलो आगे। फिर अगर जब उड़ोगे तो तुम्हारी जो उड़ान होएगी वो इसी से ही मेजर करी जाएगी। क्लियर भाई, चलो आगे चलते हैं। क्या कहता है भाई, ऑडियो फोन। ऑडियो फोन भाई कहाँ किससे समझ रहे हो, हियरिंग से समझ रहे हो, ऑडियो यानी कि साउंड से आप लोग समझ रहे हो। आप लोग देखते हो कि जिन्हें साफ नहीं सुनाई देता है बेसिकली, या फिर जिन्हें सुनाई ही नहीं देता है, वो क्या करते हैं, इस वाले इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल जो है वे करते हैं, जिनको वॉइस जो है उनके कान तक पहुंचा दी जाए, या फिर हम ये कह सकते हैं कि उसको शुद्ध करके उसको बेसिकली हम कह सकते हैं जो इम्परफेक्ट साउंड है उसको इम्प्रूव करके कानों तक पहुंचाना क्या है, इसका वर्क जो है वे हो जाता है। तो इस डिवाइस का नाम क्या है भाई, ऑडियो फोन्स जो है इसका नाम हो जाता है कि it's used for improving the imperfect senses of hearing, है ना, जो सुन नहीं पाता है ढंग से उसके लिए ही बेसिकली आप इंस्ट्रूमेंट्स को क्या करते हो, देखते हो। ठीक है भाई, अभिमन्यु बिल्कुल नाम लेंगे। चलो आगे चलते हैं, अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अब क्या बात करता है, कहता है आप लोगों का बैरोग्राफ, है ना। बैरोग्राफ क्या करता है, देखो एक तो बिल्कुल छोटी सी लाइन लिखी है और एक नॉर्मल आपको जो चीज आसानी से समझ में आ जाए वो आप लोगों के लिए क्या है, यहाँ पर और करके लिख दे कि भाई हाँ आप और इस डिफाइन से भी जा सकते हो। कहता है क्या है, it is used for continuous recording of atmospheric pressure, यानी कि कंटिन्यूअस जो हमारे वातावरण में प्रेशर बन रहा है, है ना, कंटिन्यूअस यानी कि लगातार, उसको रिकॉर्ड करने के लिए आप लोगों का क्या भाई बैरोग्राफ इस्तेमाल में लिया जाता है। Record the barographic pressure over the time in a graphical form. तो ये क्या है आप लोगों का बैरोमीटर, सॉरी बैरोग्राफ जो है वे हो जाता है। और इमेज आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, ये मेजरमेंट करेगा, देखो है ना, यहाँ पे क्या करेगा, ये मेजरमेंट करेगा और यहाँ पे ड्रॉ जो है वे हो जाएगा। क्लियर भाई, ग्राफ, हाँ चलो रंजन कुमार भाई सबका नाम लेंगे, पढ़ाई करो, डेली क्लास के अंदर आओ, आप लोगों को मुझको खुद को ही नाम याद हो जाएंगे, फिर मैं बोलूंगी भाई ये क्लास में नहीं है। तो देखो एक बैरोग्राफ पढ़ा आपने, है ना, ये बैरोग्राफ है। अब यहाँ आ गया आप लोगों का बैरोमीटर। अब ये क्या करेगा, मेजर द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वातावरण के जो एक तो कंटिन्यूअस हो गया और एक क्या हो गया एटमॉस्फेरिक प्रेशर को ही मापने के लिए केवल और केवल कि भैया आपके एटमॉस्फेयर में, आपके वातावरण में, आपके वायुमंडल में कितना दबाव है, या फिर दबाव मापने के लिए क्या किया जाता है, इस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल जो है वे लिया जाता है, वह किया जाता है। ठीक है भाई, हम्म, डेली पढ़ो भाई ओम मिश्रा। ओके, अगला, अगला क्या बात करते हैं आप लोगों से, बाइनोकुलर। अब बाइनोकुलर क्या होता है, अब आप देखते हो कि काफी आ, आ, दूर की चीज है, है ना। हम जब छोटे हुआ करते थे या फिर मेले वगैरह में भी जान, जाते थे तो हम पापा मम्मी से जिद भी करते थे कि भाई दूर की चीज जो है वो हमको साफ सामने से, पास में से, या फिर डिस्टेंस जो ऑब्जेक्ट है वो हम लोगों को क्या दिखाई देंगे, पास में दिखाई देंगे। तो ये हम लेके हीरो भी बन जाते थे उस टाइम पे कि भाई हमारे मम्मी पापा ने मेले में ये दिलाया है, है ना। तो दशहरा का जब मेला लगता था अक्सर वहीं पर ये सब चीज़ें जो हैं वो देखने के लिए मिलती थी। भाई ये तो इंस्ट्रूमेंट है, लोकली हम लोग खिलौनों के रूप में यूज करते थे, बट हाँ हमने ये जरूर देखा है, है ना। आप दुकान पे जाओगे, प्ले स्टोर पे जाओगे, वहां पर भी आप लोगों को देखने के लिए जो है वे मिल जाएगा। तो वही इंस्ट्रूमेंट है गाइस जो कि आप लोगों को दूर के डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को पास में लाने के लिए, यानी कि ग्लासेस, जो हम लोग ग्लासेस इस्तेमाल कर रहे हैं, चश्मे जो हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी तो इसी का एग्जाम्पल है, है ना। तो राइट आंसर क्या है, दूरबीन, दूरबीन। अच्छा ठीक है, तो ये क्या है आप लोगों का बेसिकली बाइनोकुलर जो है वे हो जाता है। टेलीस्कोप भाई अलग हो जाता है, ठीक है भाई। चलो वो स्पेस की चीजों को बेसिकली स्पेस की जो डिस्टेंस की ऑब्जेक्ट है उनको देखने के लिए यूज में लिया जाता है। आगे चलते हैं, कहता है आप लोगों को बोलोमीटर। देखो बोलो, आपको मैंने बैलोग्राफ पढ़ाया, बोरोमीटर पढ़ाया, फिर अब आ जाता है आप लोगों का बोलोमीटर। अब ये क्या कहता है कि मेजर द हीट रेडिएशन। एक रूम है, उस रूम के अंदर भाई कितनी ऊष्मा है, कितनी गर्मी है बेसिकली, है ना, कितनी रेडिएशन है, हीट रेडिएशन को मेजर करने के लिए क्या किया जाता है, यूज में लिया जाता है आप लोगों का क्या भाई, बोलोमीटर। तो right answer basically, right answer तो नहीं, क्वेश्चन तो यहाँ पे है ही नहीं। अभी आप लोग क्या कर रहे हो, चीजों को समझ रहे हो, उसके बाद एक क्वेश्चन जो है वो मैं लगवाऊंगी, ठीक है। हम्म भाई अंकित आपको क्या करना है, इंक्वायरी लेनी है तो नंबर जो है ना आपकी एक स्क्रीन बेसिकली पिन हो रखा है मैसेज, एक बार मैं देख लूं। हाँ, जो नंबर बेसिकली एक मैसेज आप लोगों की चैट में ही पिन हो रखा है, अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों को एक तो लिंक मिल जाएगा, दूसरा नंबर भी आ रहा था, ठीक है। नंबर जो है वो मैं आप लोगों को चैट में पिन करवा दूंगी, जिससे आप सभी को जो भी इंक्वायरी लेनी है वो आप लोग ले पाओगे, ठीक है जी, ओके। हम्म चलो बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। आगे चलें गाइस, भाई ये क्या करेगा, आप लोगों की हीट की रेडिएशन को मेजर करेगा, है ना। जहां पर आप लोगों को हीट देखने के लिए मिल रही है वहां पर आपकी हीट्स की रेडिएशन को मेजर करके आप लोगों को बताएगा भाई इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर इतनी जो है वे हीट है, इतनी जो है वो गर्मी है, ऊष्मा है। अगला कहता है क्वेश्चन बताओगे भाई आप लोग, कहता है which is use to measure the heat radiation. लो अभी अभी तो तुमने करा, इसको करके ही हटे हो, बताओ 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 भाई। बहुत ही बढ़िया, बोलोमीटर, बहुत ही सुंदर गाइस। क्या हो जाएगा, बोलोमीटर जो है वे इंस्ट्रूमेंट हो जाएगा जो कि क्या करेगा, बेसिकली आप लोग ही हीट की रेडिएशन को क्या करता है, मेजर करता है। बहुत ही सुंदर। हाँ हाँ भाई, ये साइंस, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट साइंस ही है बिल्कुल। ये टॉपिक आप लोगों के स्टैटिक के अंदर आ जाता है अलग से, फिर आप कर नहीं पाते हो, इसलिए मैंने कहा कि मैं ही करवा देती हूँ आप लोगों को। ठीक भाई, ओके चलो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाई ये एक्सप्लेन कर रहा है आपको और कुछ नहीं, आप पीछे तीसरी बारी पढ़ चुके हो। कहता है आप लोगों से कलरीमीटर, गाइस ध्यान से देखिएगा, ये आप लोगों का कलरीमीटर है जो कि आप लोगों की इंटेंसिटी ऑफ कलर्स, यानी कि कलर्स की तीव्रता, रंग की जो तीव्रता है, रंगों की तीव्रता की तुलना करता है। बेसिकली कंपैरिजन मेजरमेंट जो है वो ये करता है। ऐसे बहुत सारे नाम आप लोगों को कलरी, कैलोरी मीटर जो है वो देखने के लिए मिलेंगे, आप लोग वहां पे कंफ्यूज जो है नहीं होंगे। ठीक है भाई, तो अगर मैं बात करूं आप लोगों से, ये क्या करता है आप लोगों के कंपेयर करता है इंटेंसिटी ऑफ कलर, दो कलर्स हैं उनकी इंटेंसिटी को बेसिकली क्या करेगा, कंपेयर जो है वे करेगा, वो मेजर भी करेगा। ठीक है भाई, तो आप लोगों को कौन सा भाई कलरी मीटर जो है वे हो जाता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कैलोरी मीटर की या फिर कैलोरी मीटर की, तो ऊष्मा की मात्रा को नापता है, ये क्वांटिटी को, वो रेडिएशन को बोलोमीटर, ये क्या करता है, क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी है उसको क्या करता है भाई, मेजर करता है। दोनों चीजों में ध्यान दीजिएगा, ये क्वांटिटी है और यहां पर क्या था आप लोगों का, मेजर हीट रेडिएशन, ये हीट रेडिएशन के लिए है और वो क्वांटिटी के लिए है। तो बोलोमीटर पे आप लोग याद रखिएगा रेडिएशन। और अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से किसकी भाई, अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से कैलोरीमीटर की, तो ये ऊष्मा की मात्रा को नापेगा। ठीक है भाई, तो दोनों चीजों में कंफ्यूज नहीं होना, दोनों एक जैसे से ही हैं बेसिकली सुनने में, बट रेडिएशन और आप लोगों का क्वांटिटी जो है वो आ जाती है, बट है किसकी, हीट की है, तो गलत नहीं करना है। ठीक है भाई, क्लियर।
चलो ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं, अगले पे चलते हैं। अगला क्या बात करता है भाई, अब बात करते हैं आप लोगों से कार्बोरेटर की, है ना भाई। आप लोगों ने देखा होगा, बॉयज वगैरह ने देखा होगा, है ना, ये बेसिकली इंजन्स के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिलता है, जो कि फ्यूल को क्या करता है, आगे पहुंचाता है, है ना। क्या करता है, आप लोगों की, अ, गाड़ी है, बाइक है, उसके अंदर लगा होता है, इसको साफ भी करवाते हो भाई, कचरा जो है वो जम गया है इसके अंदर, कि इसको साफ करवाया जाए। तो वही है, it is used in an internal combustion engine for charging the air with petrol vapour, है ना। तो ये आप लोग देखते हो, फादर भी आप लोगों के जाते हैं भाई, गाड़ी का कार्बोरेटर जो है वो भी साफ करवाया जाता है, जो कि आप लोगों को इंटरनली इंजन जो है उसके अंदर फ्यूल को फ्लो करवाने के लिए और हम कह सकते हैं बेसिकली सप्लाई करने के लिए यूज में लिया जाता है। तो फ्यूल और मिक्सचर, एयर भी है इसके अंदर, ऐसा नहीं है कि एयर जो है वे नहीं होती है, ठीक है, ठीक है, चलें आगे, हम्म, ठीक है भाई, ओके, हाँ समझ गए आप सभी। चलो भाई, क्लास को तो आप लोग लाइक करते नहीं हो, है ना, क्लास को तो लाइक करना नहीं है, क्या मिल जाएगा क्लास को लाइक करके, है ना। चलो आगे चलते हैं। कहता है आप लोगों से कार्डियोग्राम, है ना, कार्डियोग्राम, कार्डियो का वर्ड कहाँ से आया है? अगर हम बात करते हैं, कार्डियो जो वर्ड आया वो कहाँ से आया है? हृदय से आया है, यानी कि हार्ट से आया है, है ना, तो वहीं से जुड़ा हुआ है। It trace the movement of the heart record on the cardiograph. ये भाई क्या करता है, ये मूवमेंट को बता रहा है, है ना, किसको बता रहा है, ये मूवमेंट को बता रहा है कि यह कार्डियोग्राफ पर दर्ज दिल की गतिविधियों का पता लगाता है, है ना। क्या करता है, गतिविधियां, ब्लड प्रेशर ऊपर हुआ, नीचे हुआ, यहां पर इस पॉइंट पर नीचे हुआ था, ठीक है, उसका जो है वो पता लगाता है, ठीक है। कंप्यूटर की क्लास आप लोगों की कल होएगी और कल आप लोगों का एमएस ऑफिस जो है, एमएस ऑफिस का भी वर्ड जो है वो आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा मेरे साथ, ठीक है। तो आप लोगों ने एमएस वर्ड अगर पढ़ लिया ढंग से, है ना, सारी क्लासेस ले ली, तो एक क्लास थी भाई कितने की, डेढ़ घंटे की, ठीक, एक क्लास थी एक घंटे की और एक क्लास और हो जाएगी एक घंटे की, तो आप लोगों की साढ़े तीन घंटे एक एमएस वर्ड है जो आप लोगों ने यहाँ पर मेरे साथ पढ़ा है। तो ये आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। साढ़े तीन घंटे भी बहुत बड़ी बात होती है कि एक चैप्टर, वो भी ए, एक बड़े चैप्टर में से भी एक टॉपिक आप लोगों ने साढ़े तीन घंटे लिए हैं। तो कल मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी भाई, देखना अगर कल क्लास आप लोगों की दो बजे नहीं होती है, ठीक है, थोड़ा सा मुझे काम है, तो आप लोगों की क्लास जो है वो बारह बजे हो सकती है। अगर मुझको स्टूडियो मिल गया तो मैं क्लास बारह बजे करवा दूंगी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम है, है ना।
ठीक है, तो वैसे तो दो बजे होती ही है क्लास आप लोगों की, बट हाँ कल आप लोगों की वाईटी क्लास बारह बजे हो सकती है या फिर उससे पहले भी हो सकती है। मैं आप लोगों को, आप लोगों को जब इवेंट बनेगा क्लास का वो दिख जाएगा। वैसे रोज जो होती है वो हम दो बजे आप लोगों से मिलते हैं। ठीक भाई, चलो आगे चलते हैं। तो अगला बात करते हैं आप लोगों से क्या, आ, सिनेमाटोग्राफ। अब सिनेमाटोग्राफ गाइस क्या होता है, बेसिकली सिनेमा में यूज किया जाने वाला है ना। ये देखो इमेज में आप लोगों को पहले इसकी एनलार्ज करके दिखाती हूँ कि आप लोगों ने इसको देखा भी होगा, है ना, कि जो पिक्चर्स हैं, जो इमेजेस हैं, उनको क्या करके बड़ा करके दिखाना, ये आप लोगों का प्रयोग में लिया जाता है। तो अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से, कहाँ गया, वापस आ जाओ तुम अपनी जगह पर, है ना। चलो, तो अगर मैं बात करती हूँ कि आप लोगों का ये जो ग्राफ है यह एक उपकरण है जिसका उपयोग सिनेमा निर्माण में स्क्रीन पर फेंकने और तस्वीर की बड़ी हुई छवि को दिखाने के लिए किया जाता है। यानी कि जो स्क्रीन है उस पे जो इमेज है उसको बड़ा करके दिखाने के लिए सिनेमा के अंदर यूज में लिया जाता है। ठीक है, हम्म, हाँ जी हाँ जी, अगले पे चलते हैं। अगला बात करता है गाइस, क्वेश्चन आ गया आप लोगों का। अब ध्यान से आंसर जो है वे लगाइएगा। क्या कहता है भाई क्वेश्चन, कहता है कि रंगों की तीव्रता की तुलना करने के लिए, कंपैरिजन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। देखो स्पेलिंग्स पे ध्यान दीजिएगा गाइस, गलत मत कीजिएगा, ये दोनों ही गलत है, मैं बता दे रही हूँ। नीचे वाले, ऊपर वाले में से आप लोगों ने एक फाइंड करना है जो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर जो है वे हो जाएगा। मैंने बोला भी था कि ध्यान से पढ़ना, दो करवाऊंगी आप लोगों को और दोनों में आप लोगों का क्या है इंपॉर्टेंट रोल जो है वो पे हो जाता है। तो आंसर देने की गाइज आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वे बन जाएगा, ए और बी, ए और बी करके आंसर दीजिएगा गाइज। हम्म, बहुत सुंदर, बी नहीं है भाई, बी जो आंसर दे रहे हैं वो नहीं है, ए बिल्कुल ठीक है। सभी स्टूडेंट्स मोस्टली सभी सही आंसर जो है वे दे रहे हैं आप लोगों का कैलोरीमीटर। चलें भाई आगे, कैलोरीमीटर अगला। तो इसके बारे में बता रहा है भाई क्या कि ये क्या करेगा, ये आप लोगों की कंपैरिजन करेगा किसके बीच में, कलर्स के बीच में। ठीक भाई, आपको पता चल गया था इसी के बारे में इसका वर्क। आगे चलते हैं, कहता है आप लोगों से कॉम्यूलेटर। अब कॉम्यूलेटर कौन सा डिवाइस होता है, सबसे पहले हम इसकी इमेज देखेंगे कि भाई कैसा दिखता है। उसके बाद बात क्या करता है कि यह जो जुड़ा है ना वो किससे जुड़ा है, करंट से जुड़ा है, इलेक्ट्रिसिटी से जुड़ा है, इलेक्ट्रिक करंट से जुड़ा है, धारा से जुड़ा है। बेसिकली डायरेक्शन को चेंज करता है, किसको चेंज करता है भाई, दिशा को बदलने में काम करता है, यानी कि चेंज और रिमूव the direction, यानी कि हटाने में भी और चेंज करने में भी किसकी भाई, इलेक्ट्रिसिटी की जो डायरेक्शन है, जो उसकी दिशा है, उसको बदलने में व उसको हटाने में इस्तेमाल में लिया जाता है।
यही अगर मैं डायनेमो की बात कर दूं, क्योंकि आप लोग परेशान होंगे मैम डायनेमो क्या है, वो आप लोगों का अल्टरनेट करंट को डायरेक्ट करंट में, एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए यूज में लिया जाता है। किसको? अल्टरनेट करंट को डायरेक्ट करंट में यूज करने के लिए क्या लिया जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा। अगर बात करता है आप लोगों से बेसिकली कम्यूटेटर की, तो क्या है? Change and remove the direction of electric current. ठीक भाई, तो ध्यान से आंसर देना है, पीछे क्वेश्चन लगाया आप लोगों का इसके लिए ही, ताकि आप सभी क्या कर पाओ, बहुत अच्छे से इसके बारे में आगे जान पाओ। अब क्या बात करता है, कहता है आप लोगों से किसके बारे में, आ, क्रिस, क्रिस्कोग्राफ के बारे में। अब ये कैसा डिवाइस है भाई? ये basically measure the growth of the plant, यानी कि पेड़ जो है, है ना, पेड़ की जो ग्रोथ है, है ना, उसको क्या करने के लिए, मेजर करने के लिए इस्तेमाल में लिया जाने वाला डिवाइस जो है वो हो जाता है कि भाई एक मंथ के अंदर, है ना, एक मंथ के अंदर कि हमने एक पौधा लगाया था कि वो कितना जो है वो बड़ा है, है ना, कितना बड़ा है, और बड़ा होके क्या बन रहा है भाई, पेड़ बन रहा है। तो उसकी मेजरमेंट के लिए बेसिकली यूज में लिया जाता है। ठीक है, ठीक है भाई, एक सेकेंड रुकिएगा, एक मिनट रुक जाओ। हम्म, अच्छा एक सेकेंड रुको। ये क्या बात कर रहा था? ये ये बात कर रहा था कि दिशा को बदलने के लिए, बट हेल्प किसकी लेता है? हेल्प ये डायनेमो की लेता है, और उस समय डायनेमो जो वर्क कर रहा होता है वो alternate current into direct current में तब्दील करता है अपने करंट को। जब वो चेंज करता है डायरेक्शन को तो वो क्या करता है, डायनेमो की हेल्प कर, डायनेमो की क्या लेता है, हेल्प करता है, और उस समय डायनेमो जो काम कर रहा होता है, डायनेमो एसी करंट को डीसी करंट के अंदर कन्वर्ट कर रहा होता है। क्लियर भाई, यहाँ पे क्लियर हो गया कि किसकी मदद लेगा कॉम्यूलेटर। ठीक है, चलें आगे। ठीक है भाई, हाँ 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 ठीक है माइक, यहाँ पे क्लियर हो गया आपको। ठीक, यहाँ पे मैंने क्लियर जो है वो कर दिया ये वाली चीज को, क्लियर। चलो आगे चलते हैं। आगे क्या बात करते हैं भाई, ये समझ में आ गया आप लोगों को कि प्लांट्स की ग्रोथ को मेजर करने के लिए यूज में लिया जाता है। फिर बात करते हैं आप लोगों से ये आगे डायनेमो मीटर, वो डायनेमो और ये डायनेमोमीटर, अब ये क्या करेगा भाई, मेजर करेगा भाई बल को, टॉर्क को और पावर को मेजर करने के लिए ये जो डिवाइस है आप लोगों का इस्तेमाल में लिया जाएगा डायनेमोमीटर। ध्यान में रखिएगा, खाली डायनेमो नहीं है, यहाँ पर आप लोगों का क्या पूछा गया है, डायनेमोमीटर जो है वे पूछा गया है, जो कि बेसिकली शक्ति को, टॉर्क को और बल को क्या करेगा भाई, मापेगा, यानी कि मेजर जो है वे करेगा। ठीक है भाई, ठीक है, चलो आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है, कहता है आप लोगों से ये आगे भाई डायनामो, है ना। देखो वहां पर डायनामो की मदद ले रहा था कॉम्यूलेटर, बट वहां पर आप लोगों का एसी टू डीसी कन्वर्ट करा था। अब यहाँ डायनामो आ गया, डायनामो जो है वो आप लोगों का मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर क्या करता है, कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर ऑल क्लियर हो जाना चाहिए आप लोगों को कि वहां पर जो थोड़ी सी कंफ्यूजन हुई थी, है ना, पीछे जो आप लोगों ने कॉम्युलेटर पढ़ा था कि वहां डायनामो की हेल्प की जा रही है और वो डायनामो वहां पर किस प्रकार एक्ट कर रहा है। और केवल अगर मैं डायनामो की बात करती हूँ तो वो मैकेनिकल यांत्रिक जो एनर्जी होती है, जो ऊर्जा होती है, उसको किसमें बदल देता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी यानी कि विद्युत ऊर्जा के अंदर बदल देता है भाई। क्लियर? हम्म, ठीक है, क्लियर, बताओ क्लियर है भाई? चलो आगे चलते हैं। अगला क्या बात करता है, कहता है आप लोगों से इलेक्ट्रोस्कोप के बारे में। अब इलेक्ट्रोस्कोप क्या करता है, detect the presence of electric charge, यानी कि भाई यहां पर आप लोगों का इलेक्ट्रिक करंट है या नहीं है, डिटेक्ट करने के लिए उसको ढूंढता है, बताता है कि हाँ है तो ठीक है, नहीं है तो नहीं है। हाँ और ना में आंसर दे देगा कि विद्युत अवशेष की उपस्थिति का पता लगाता है कि भाई इस वाले एरिया के अंदर करंट है भी या नहीं। तो कौन वर्क कर रहा है भाई, अगर हम बात करते हैं तो आप लोगों का इलेक्ट्रोस्कोप जो है वो इस चीज को पता कर रहा है। ठीक है एलेक्स, मैं कमेंट जो है वो सब देख रही हूँ, प्लीज don't copy paste, है ना, स्पैम मत करो। हम्म, ठीक है, चलो आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है आप लोगों से, एक सेकेंड, ठीक है, नेक्स्ट आ गया। कहता है गाइस एंडोस्कोप। अब एंडोस्कोपी जो है वो करी जाती है और उसके अंदर पता करा जाता है कि जो ह्यूमन बॉडी है उसके अंदर से यानी कि इंटरनल पार्ट को देखने के लिए क्या किया जाता है, एंडोस्कोप की हेल्प जो है वे ली जाती है। तो examine the internal part of the body, यानी कि हमारे आंतरिक जो अंग हैं उनको जांचने के लिए, एग्जामिन करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हम एंडोस्कोप नामक यंत्र का इस्तेमाल जो है, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल जो है वे करते हैं। आप इस वाली इमेज से नहीं पहचान पाते तो इसलिए मैंने आप लोगों के लिए ये वाली इमेज लगाई है जिससे आप बहुत अच्छे से फेच जो है वे कर पाओ। हाँ, कैमरा लगा हुआ होता है, अंदर जाता है और अंदर के पार्ट्स को क्या करता है, दिखाता है। उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, लेजर के हेल्प से फिर ट्रीटमेंट जो है वे होता है। भाई पीडीएफ मिल जाएगी एप्लीकेशन पे, परेशान नहीं होंगे आप लोग। क्लियर है भाई? चलो चलें, चलो आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है, कहता है आप लोगों से यूडोमीटर, यूडोमीटर जो है वो क्या काम करता है, बेसिकली अगर हम बात करते हैं जो पानी है, है ना, उसका वॉल्यूम है ना, पानी तो बहुत सारा है, उसका वॉल्यूम मेजर करने के लिए यूज में लिया जाता है। अब ग्लास ट्यूब किससे किया जाता है भाई, ग्लास ट्यूब से। एक ग्लास ट्यूब इसके अंदर लगी होती है जो कि मेजर करती है volume changes in the chemical reaction between the gases. भाई जब केमिकल बेसिकली लिक्विड है, है ना, कोई तरल है, या फिर हम बात करते हैं कहीं रिएक्शन हुआ है, तो गैसेस आप लोगों की क्या होगी भाई, गैस हो गई, है ना, और केमिकल रिएक्शन और गैस के बीच में जो वॉल्यूम है उसको मेजर करने के लिए जो वॉल्यूम चेंज हो रहा है, है ना, जो आयतन में परिवर्तन आ रहा है बिटवीन जो आप लोगों का केमिकल रिएक्शन हुआ और उन गैसेस के बीच में मेजर किया जाता है किसके द्वारा भाई, आप लोगों का यूडोमीटर द्वारा। ठीक भाई, ठीक है, ओके क्लियर, बहुत ही सुंदर। अगले पे चलते हैं। अगला क्या आप लोगों से कहता है, कहता है आप लोगों से फैथोमीटर। अब फैथोमीटर क्या होता है कि भाई ओशियन है, सागर है, सी है, वो कितनी डेप्थ पर है, है ना, उसकी गहराई जो है वो कितनी है, तो उसको मेजर करने के लिए हम क्या करते हैं भाई, फैथोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। डेप्थ ऑफ द ओशन, ये समुद्र की गहराई को क्या करता है, मापता है। समुद्र है भाई कितना गहरा है उसको नापने के लिए, मापने के लिए हम क्या करते हैं भाई, फैथोमीटर का इस्तेमाल जो है वे करते हैं। क्लियर, आगे चलते हैं। अभी क्वेश्चन आएगा फिर उनको उस क्वेश्चन को आ ही गया। कहता आप लोगों से which instrument is use to measure the depth of the ocean. बताओ भाई समुद्र की गहराई को मापने के लिए कौन से यंत्र का इस्तेमाल जो है वे किया जाता है, बताओ। एक वर्ड एमएस वर्ड की क्लास राहुल कल हो गई है, एक कल होएगी, ठीक है। चलो बताओ आंसर दो सभी। एग्जैक्टली, क्या हो जाएगा हमारा फैथोमीटर वे डिवाइस है जो कि क्या करता है भाई, मेजर्ड करता है किसको भाई, डेप्थ को, है ना, किसको भाई, डेप्थ को क्या करता है, मेजर करता है। ओके भाई आगे चलते हैं। तो इसी बारे में बता रहा है कि सरफेस बॉटम बेसिकली स्मूथ है, कैसी है सरफेस पानी के नीचे, सब चीजों को बताएगा। अगला कहता है आप लोगों से बेसिकली गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्या करता है, measure the electric current of the magnitude, यानी कि क्या है, ऑफ लो मैग्नीट्यूड, है ना। क्या करेगा, मेजर करेगा भाई इलेक्ट्रिक करंट को जिसका मैग्नीट्यूड ही क्या है, कम है, है ना, क्या है, मैग्नीट्यूड जो है वे ही कम है, उसको हम क्या बोलेंगे, गैल्वेनोमीटर बोलेंगे। वो डिवाइस कौन सा जाएगा, गैल्वेनोमीटर, जिसका ऐसा करंट जिसका मैग्नीट्यूड कम है, उस डिवाइस को मेजर कौन करेगा, गैल्वेनोमीटर जो है वे करेगा। ठीक है भाई, जय श्री कृष्णा।
ओके, चलें आगे, अगले सवाल की तरफ यहाँ पर हम लोग चलते हैं। क्या कहता है, कहता है आप लोगों से हाइड्रोमीटर। अच्छा, यहाँ पर जो है वो आप लोगों का हिंदी जो है वो यहाँ पे टाइपो एरर बन चुका है, तो हिंदी मत देखिएगा आप सभी, इंग्लिश में ही क्या कर लेना, आगे कर लेना। अब कहता है हाइड्रोमीटर, तो हाइड्रोमीटर क्या करता है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ लिक्विड, है ना भाई, लिक्विड मैंने गिराया है ना, यहाँ से मैंने ग्लास से लिया, बिल्कुल पानी लिया, या फिर कोई बूंद को क्या किया, हाइट से नीचे गिरा, तो उसकी ग्रेविटी को मेजर करने के लिए, बेसिकली लिक्विड की ग्रेविटी को मेजर करने के लिए गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है उसको किसका, पानी का, लिक्विड का मेजर करने के लिए क्या किया जाता है भाई, इसका इस्तेमाल किया जाता है हाइग्रोमीटर का। ये द्रवों की विशिष्ट बेसिकली ग्रेविटी को क्या करता है, मेजर करता है, मापता है भाई। ठीक, चले, ठीक है, ठीक है जी हाँ बिल्कुल। आगे चलते हैं। आगे जो है वो क्या कहता है आप लोगों से, कहता है हाइड्रोफोन। देखो यहाँ पे क्या है, हाइड्रोमीटर, यहाँ पर जुड़ गया वर्ड आप लोगों का क्या, hydrophone. It's measure the sound under water, यानी कि पानी के अंदर अगर आप हो तो वहाँ की साउंड को, वहाँ की ध्वनि को मेजर करने के लिए जो डिवाइस इस्तेमाल में लिया जाएगा that is hydrophone. Hydro पानी, फोन मतलब फोन है ना, नॉर्मली जिससे आप क्या कर रहे हो, बात वगैरह कर रहे हो। फोन में आप अपना फोन को पानी में लेके जाओगे तो आप लोगों का फोन जो है, अगर आईफोन है तो वो बात अलग है, खराब वगैरह नहीं होएगा, और वाटर प्रूफ है तो नहीं होएगा, बाकी तो खराब हो जाएगा। बट हाँ, उस समय अगर आप फोन लेके जा रहे हो तो किसके लिए, साउंड के लिए लेके जा रहे हो, बात के लिए लेके जा रहे हो। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, इसको याद कर सकते हो। Measure the sound under water, यानी कि पानी के जो नीचे आप ध्वनि को माप रहे हो वो आप लोग हाइड्रोफोन की मदद से नाप रहे हो, वह माप रहे हो भाई। ठीक है, ठीक, चले, फोन से ही पता चल रहा है एग्जैक्टली। ठीक, आगे चलते हैं। आगे अब आप लोगों से बात करते हैं पानी के अंदर ध्वनि मापने के लिए किसका प्रयोग जो है, किसका उपयोग जो है वह किया जाता है। बताओ भाई, हम्म, बताओ आंसर दो इसका, आंसर दो। हाँ, अभी तो पढ़ाया पीछे, ऐसा भी नहीं है कि बहुत दूर हो गया पढ़े, हमने पढ़ लिया बहुत दूर हो गया मैडम। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, हाइड्रोफोन जो है वे इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है भाई, पानी में कौन लेके जाता है भाई, लेके जाते हैं। चलो तो इसके बारे में बता रहे हैं कि इसका आंसर जो है वो ए, ए था भाई, आंसर जो है वो गलत लग गया, इसका आंसर जो है वो सी है, है ना। क्या है इसका आंसर? सी है इसका आंसर। चलो आगे कहता है हाइग्रोमीटर। अब भाई हाइग्रोमीटर क्या हो जाता है? हाइड्रोमीटर पढ़ लिया, हाइड्रोफोन पढ़ लिया, अब हाइग्रो नाम जो है वो जुड़ गया है हाइग्रोमीटर, वातावरण की नमी की मात्रा को मापने के लिए, यानी कि जो हमारा वातावरण है, जो हमारा एटमॉस्फेयर है, वहां पे कितना मॉइस्चर है, नमी कितनी है, उसको नापने के लिए हम हाइग्रोमीटर नामक डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं। एंड हाइग्रोमीटर कैसा दिखाई देता है भाई? ऐसा सा दिखाई देता है। क्लियर भाई, समझ गए? हम्म, ओके, चलो आगे चलते हैं। आगे क्या आप लोगों से बात करता है, कहता है आप लोगों से काइमोग्राफ। अब काइमोग्राफ क्या होता है गाइस? बेसिकली ये रिकॉर्ड करता है, है ना, किसको? ब्लड हो गया आप लोगों की, जो, जो जिस हिसाब से या फिर तीव्रता से जो ब्लड है वो हमारी बॉडी में हार्ट तक पहुंच रहा है और हार्ट हमारा किस प्रकार फंक्शन कर रहा है, वो वर्क करने के लिए, या फिर हम कह सकते हैं उसको रिकॉर्ड करने के लिए, उसकी गतिविधियों को, इन दोनों की एक्टिविटीज को, हार्ट की और ब्लड की एक्टिविटीज को मेजर करने के लिए क्या किया जाता है, यूज में लिया जाता है आप लोगों का काइमोग्राफ। क्या किया जाता है? काइमोग्राफ इस्तेमाल में लिया जाता है। तो वही लिखा है कि यह ग्राफिक रूप से शारीरिक गतिविधि, यानी कि जो बॉडी की एक्टिविटी है, है ना, जो क्या है बॉडी की एक्टिविटी, जैसे कि रक्तचाप, ब्लड प्रेशर, जैसे कि दिल की धड़कन यानी कि हार्ट बीट को क्या करता है भाई, रिकॉर्ड करता है। क्या करता है? रिकॉर्ड करता है। किस किस चीजों को? ब्लड प्रेशर को, ब्लड बेसिकली मूवमेंट, प्रेशर बोल देंगे, ठीक है। और क्या हो जाएगा? हार्ट बीट को, हार्ट बीट को, ठीक है भाई, समझ गए? चलो बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है ना। इसलिए मैं बीच-बीच में क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से लगवा रही हूँ ताकि आप लोग क्या कर पाओगे, हम्म, ठीक है, वो आप लोग ये एक्टिविटीज को मेजर करता है कि भाई क्या चीज हो रही है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है भाई शुभादीप, ओके। चलो आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है, कहता है लैक्टोमीटर। ये हमारे एग्जाम में पता नहीं कितनी बार, ऐसे तो बहुत सारे इसमें से हम लोगों ने पढ़े हैं जो हम लोगों को बहुत ज़्यादा एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं, बार-बार देखने के लिए मिलते हैं, और लैक्टोमीटर उनमें से एक है जो कि प्योरिटी ऑफ ब्लड यानी कि ब्लड की शुद्धता, sorry purity of, uh, milk basically दूध की शुद्धता को नापने के लिए जो है वो इस्तेमाल में लिया जाता है। तो वही है कि प्योरिटी ऑफ मिल्क डिटरमाइन करता है, यानी कि शुद्धता को क्या करता है, निर्धारित करता है। कौन भाई? लैक्टोमीटर। क्या, किसका? दूध का, यानी कि किसका? मिल्क का, है ना, किसका भाई? मिल्क का। ओके भाई, समझ गए। हम्म, ठीक, आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है, कहता है आप लोगों से मैनोमीटर, है ना, तो जितने गैसेस हैं, गैसेस का जितना प्रेशर है, दाब है, उसके फोर्स को क्या करने के लिए, मेजर करने के लिए हम क्या करते हैं भाई, मैनोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ये गैसों के दबाव को क्या करता है, मापता है। किसको करता है भाई, गैसेस के जो प्रेशर है उसको क्या करता है, मापता है। क्लियर भाई डेली दो बजे चलती है। देखो यहाँ आप लोगों के लिए लिखा है कि रोज जुड़े कब, दो बजे, आपके लिए लिखा है, मेरे लिए तो लिखा नहीं है अलग से। ठीक है, प्रेशर ऑफ गैसेस एग्जैक्टली आप कह सकते हो। अगला कहता है आप लोगों से मरीन कंपास, है ना, अच्छा मेरिनर कंपास बेसिकली जो नाविक होते हैं ना, सेलर्स वगैरह जो होते हैं, जो शिप वगैरह चला रहे हैं, वो डायरेक्शन के लिए इसको क्या करते हैं, इस्तेमाल में लेते हैं। तो वही है used by sailor to determine the direction, यानी कि जो उनका शिप है वो कौन सी दिशा में जा रहा है, वो कौन सी डायरेक्शन के अंदर क्या कर रहा है, जा रहा है। तो किसके द्वारा भाई, सेलर्स द्वारा इस्तेमाल में लिया जाता है। जो हम कह सकते हैं क्या, एक लोकल लैंग्वेज में जो शिप है उसके ड्राइवर के पास ये आप लोगों को डिवाइस जो है, एक तरीके का कंपास जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, क्लियर, ओके। देख रही हूँ भाई, भाई देख रही हूँ, ड्रीम SSC क्रैक बिल्कुल देख रही हूँ ना। चले, हाँ मरीन, ठीक है, तो मतलब बेसिकली समुद्र के लिए ही। उसके बाद बात करता है माइक्रोफोन। अब आप लोग क्या करते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे लगा रखा है, है ना, जिससे आपके पास आवाज आ रही है माइक से, तो ये क्या है, ये साउंड की बेसिकली साउंड को इलेक्ट्रिक वाइब्रेशन में कन्वर्ट कर रहा है, तभी तक आप लोगों के पास मेरी जो साउंड है वो पहुंच रही है, मेरी जो आवाज है इसके जरिए पहुंच रही है, है ना। तो बिल्कुल वही है ये और कुछ भी नहीं है। कहता है it convert the sound wave, जो हम बोल रहे हैं ना, ये जो हम बोल रहे हैं, ये साउंड की जो वेव्स हैं उसको किसमें भाई, इलेक्ट्रिक वेव्स के अंदर, इसको मैं इस तरीके से बना देती हूँ कि इलेक्ट्रिक वेव्स में क्या करता है, कन्वर्ट करने का क्या करता है, काम करता है। ठीक है, वाइब्रेशन का और मैग्नीफाइंग द साउंड, क्लियर, यानी कि जो हम लोग बोल रहे हैं हमारी साउंड को क्या करना, इलेक्ट्रिक में, इलेक्ट्रिकल बेसिकली वाइब्रेशंस के अंदर कन्वर्ट कर देना, इसका काम जो है वे होता है। आप लोगों ने देखे हैं स्कूल्स वगैरह में, कॉन्सर्ट्स वगैरह में आप जाते हो तो उनके पास माइक होते हैं, है ना, जो दूर तक आपकी आवाज, उनकी आवाज को आप तक पहुंचाते हैं। ठीक है, आज पूछ के बता दूंगी, है ना। बिजी होंगे सर आप लोगों के लिए ही, इस वजह से क्लासेस जो हैं शायद से नहीं हो रही है आपकी। बाकी परेशान मत होइए, आप लोगों के लिए ही लगे हुए हैं सर, इसलिए नहीं हो रही होंगी, हो जाएंगी आपकी एक आधे दिन में क्लासेस जो है। अब क्या बात करता है, which device convert the sound energy into electrical energy. भाई वेव्स वाली बात कर दी इसने, साउंड की वेव्स को इलेक्ट्रिक वाइब्रेशंस के अंदर कन्वर्ट करना, या फिर हम बात कर सकते हैं साउंड एनर्जी। भाई है तो एक टाइप ऑफ ऊर्जा ही ना, एनर्जी ही है। तो इस ऊर्जा को जो मैं बोल रही हूँ उसको इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में तब्दील कर देने वाला डिवाइस जो है वो कौन सा है? हम्म, अरे भाई यहाँ पे कन्वर्जन की बात हो रही है अमन गर्ग, वो तो हेल्प करते हैं भाई। डीजे आप शादी पार्टी में जाते हो, ठीक है, तो उसको तो हम बहुत सारी चीजों से लिंक कर सकते हैं। जो आपके कानों में आवाज पहुंच रही है, जो बाहर निकल रही है आवाज, है ना, ये तो पहुंचाने वाला जरिया, और आवाज जो बाहर निकल के आपके कानों तक पहुंच रही है, भाई मेरे मुंह से आवाज निकली आपके कानों तक पहुंची, वो स्पीकर काम करेगा जो आपके फोन में लगा हुआ है, है ना, जो आप लोगों को सुनाई दे रहा है। बाकी मेरी आवाज तो भाई इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, बाकी आपने अपने फोन की वॉल्यूम को ही डाउन कर रखा है तो वो क्या कर सकता है, वो कुछ नहीं कर सकता। जब तक आप स्पीकर को ऑन नहीं करोगे, स्पीकर की वॉल्यूम को रेज नहीं करोगे, तो वो स्पीकर में काउंट नहीं होएगा, ठीक है, वो आप तक पहुंच रही है ना आवाज, समझ गए इस चीज को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, माइक्रोफोन। एग्जैक्टली क्या हो जाएगा गाइस, माइक्रोफोन जो है बिल्कुल सही आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा। ओके ठीक है, क्लियर। चलो आगे चलते हैं। आगे क्या बात करते हैं, इसी के बारे में बोल रहा है, कुछ नहीं आप लोगों ने जान लिया। कहता है फिर आप लोगों से माइक्रोस्कोप। अब भाई छोटी छोटी चीजें होती हैं, आप लोग भाई वही बात आ जाएगी दसवीं क्लास में, या फिर आप लोग अगर मेडिकल फील्ड से हो गए, वैसे आप टेंथ में भी हो गए, एट्थ में भी हो गए, तो साइंस वाली मैडम आप लोगों को साइंस की लैब के अंदर जरूर लेके गई होगी। अगर सीबीएसई से हो तो बिल्कुल ही लेके गई होगी, अगर नहीं हो फिर यूपी वाले बोर्ड से हो, हरियाणा वाले बोर्ड से हो, ठीक है, या फिर ओपन बोर्ड से करिए तो फिर आपने ये मिस भी करा होगा। मैं ये नहीं कहती कि यूपी बोर्ड में या फिर किसी राजस्थान बोर्ड में नहीं करवाया होगा, भाई मैं ये कह रही हूँ कि सीबीएसई बोर्ड में कंपलसरी है, ये एक्सपेरिमेंट जो है वो करवाए जाते हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा हमारे सलाइवा का भी टेस्ट आप लोगों ने करा होगा अगर आप सीबीएसई स्टूडेंट हो, है ना, दसवीं बारहवीं आपने सीबीएसई से करी है। तो वो छोटी छोटी चीजों को, जिन जिन चीजों को हम अपनी नेकेड आई, जिसको हम कह सकते हैं विदाउट ग्लासेस, या फिर हम इस तरीके से कह सकते हैं कि हम अपने नॉर्मल जो ग्लासेस, विदाउट ग्लासेस या फिर नंगी नेत्र जिसको हम कह देते हैं कि उसका यूज ना करके, मतलब देख नहीं सकते उनको, तो उनके लिए हमारे क्या है माइक्रोस्कोप जो है वे लगे होते हैं, जो, जो, जो कि छोटी चीजों को बड़ा करके दिखाते हैं, ठीक है भाई। तो वही लिखा है, it use to obtain the magnified view of the smaller object. छोटी चीजों को क्या कर देगा, बड़ा जो है वे कर देगा, ठीक है।
नहीं होता ना स्टेट बोर्ड स्कूल के अंदर नहीं करवाया, हाँ कॉलेज में किया था तो किया था ना, याद है ना, बस वही मैं आप लोगों को याद दिलाने की कोशिश जो है वो कर रही हूँ, ठीक है, ठीक है। तो thank you so much Praveen. Okay चलें भाई, वेरी गुड, आगे चलते हैं। कहता है आप लोगों से ओमो, ओम मीटर है ना, अब आप इसके बारे में जानते हो, ओम्स लॉ के बारे में, रेजिस्टेंस के बारे में, है ना, प्रतिरोधक के बारे में, इन सब के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा फिजिक्स के अंदर, आठवीं नौवीं दसवीं की जो आप लोगों की फिजिक्स थी उसके अंदर आपने पढ़ा होगा। बेशक फिर आपको याद ना हो, फिर आपने दोबारा से गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करने लगे, फिर आप लोगों ने इसको दोहराया होगा, है ना, क्योंकि साइंस जो है बेसिकली आप लोगों की नौवीं दसवीं वाली, अगर आप लखमीर सिंह मंजीत कौर नामक एक किताब आती है उसको ही पढ़ लोगे, है ना, एनसीईआरटी पर बेस्ड होती है पूरी की पूरी, उसमें अच्छे से एक्सप्लेन करके आप लोगों को चीजें जो है वो बताई गई हैं। और सबसे बेस्ट बुक वही होती है लखमीर सिंह मंजीत कौर, अगर आपको साइंस जो है वे पढ़नी है, बिल्कुल बहुत अच्छे से आप लोगों को उसको एक्सप्लेन करके बता रखा है कि कौन सी चीज़ कैसे वर्क करती है, उसमें क्वेश्चंस भी हैं टाइम टू टाइम, जिससे आप वो लगाओ। अब बात करते हैं आप लोगों से ओमोमीटर क्या करता है, electric resistance, measure electric resistance in object, यानी क्या करता है, वस्तुओं में विद्युत प्रतिरोधक को क्या करता है, रेजिस्टेंस को बेसिकली क्या करता है, मेजर करता है, जो रोकता है रेजिडेंस बेसिकली, जिसको हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है। ओम, ओम है ना, ओम्स, बेसिकली हम ओम्स मीटर जो है, ओम्स लॉ जो है वो कह देते हैं। क्लियर भाई? हाँ ठीक है। अरे बहुत सारी हैं भाई, नौवीं दसवीं के लिए बात करिए मैंने, है ना, नाइन्थ और टेंथ के लिए। भाई मुझको तो ये परफेक्ट लगती है अपने लिए भाई, अपना अपना लैंग्वेज अच्छे से समझ में आ रही है, बुक्स वही बेस्ट जो आपको, जिनकी लैंग्वेजेस जो है वो समझ में आ जाए। मैंने ये नहीं बोला कि सबसे बेस्ट बुक है, मैंने बोला कि मेरे लिए सबसे बेस्ट बुक है, मैं समझती हूँ, है ना भाई, मेरे को समझ में आ रही है। ऐसे बहुत सारे पब्लिकेशन है ना, प्रचार मत करो, है ना, मैंने एक का नाम ले लिया तो तुम दस का नाम लोगे, वो बात अलग है, ठीक है। यहाँ पे प्रचार की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर लैंग्वेज की बात हो रही है। अगर आपको कोई भी किताब है, उसकी भाषा जो है, लिखी हुई जो भाषा है वो आसानी से समझ आ रही है, आप समझ पा रहे हो, पढ़ पा रहे हो, तो वो लैंग्वेज या फिर वो किताब आपके लिए बेस्ट बुक जो है वे बन जाती है, ठीक है भाई। चलो आगे चलते हैं, इस पे बात हम डिस्कशन जो है वो बंद करते हैं। कहता है आप लोगों से ऑडोमीटर। अब आप ये क्या करते हो, बाइक वगैरह चलाते हो, है ना, बाइक वगैरह चलाते हो, भाई आपने कितना डिस्टेंस जो है वो मेजर कर लिया। जैसे कि मैं यहाँ से निकली, कहाँ मैं ऑफिस के लिए निकली, या फिर मैं कह सकती हूँ कि मैं कहाँ गई, ताजमहल देखने गई, है ना, ताज महल जो है वो देखने गई अपने घर हरियाणा से, या फिर मैं बात कर सकती हूँ यही नोएडा से। तो अगर मैं बात करूँ इनके बीच का जो डिस्टेंस है, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है भाई, मेरे द्वारा कितना किलोमीटर जो है वो कवर किया गया था, वो आप लोगों का ऑडोमीटर द्वारा ही क्या किया जाता है, मेजर्ड किया जाता है। एक इंस्ट्रूमेंट ऐसा जो कि distance covered by wheeled vehicle, यानी कि जो बाइक है, कार है, उनके द्वारा डिस्टेंस कवर किया गया है, उस कवर डिस्टेंस को बताएगा कि भाई इतने किलोमीटर। एग्जाम्पल के लिए, फॉर एन एग्जाम्पल कि फोर्टी सेवन किलोमीटर्स का था, एग्जाम्पल दिया, कहीं पता हो तुम मेजर करके बताने लग जाओ अब इस चीज को भी। तो फोर्टी सेवन किलोमीटर का डिस्टेंस था बिटवीन नोएडा टू ताजमहल। तो ये क्या है, ये आप लोगों को बता रहा है दूरी कितनी है, ठीक है। हम्म, क्लियर। हम तो साइकिल चलाते हैं, कोई बात नहीं है, साइकिल चलाते हो तो क्या हो गया, उसमें भी लगा देना तुम फिर। चलो, कहता है तारे वारे लगानी पड़ेंगी, तो साइकिल का अपग्रेडेड वर्जन बाइक ही तो है, स्कूटी तो है, है ना, जहां आपको मेहनत ना करनी पड़े। अगला कहता है गाइस आप लोगों से पेरिस्कोप के बारे में। यहाँ पर आप लोगों का ये जो हिंदी है वापस से पीछे वाली आ गई है, तो आप लोगों को यहाँ पे समझना है पेरिस्कोप क्या होता है गाइस। बेसिकली आप सबमरीन्स के अंदर इसको यूज में लिया जाता है। अब सबमरीन क्या होती है, पानी के अंदर पनडुब्बी जिसको हम लोग कहते हैं, उसके अंदर आप लोगों का ये क्या होता है, यहाँ पे मिरर लगे होते हैं अलग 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 बेसिकली कर्व पर इस तरीके से मिरर जो है वो लगे हुए होते हैं। ये आपको समुद्र के अंदर ही बाहर निकल के क्या करेगा, दिखाएगा कि भाई आपके आसपास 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 कितने शिप्स वगैरह या फिर कौन कितना डिस्टेंस पे, क्योंकि पानी के अंदर रहती है ना पनडुब्बी, ऊपर तो आती नहीं है, इसलिए उसको हम क्या कहते हैं, सबमरीन और पनडुब्बी कहते हैं। बेसिकली डिफेंस सिस्टम द्वारा जो है आप लोगों को पता ही है इस्तेमाल में लिया जाता है ये सब। क्लियर, ओके, चलें आगे। हम्म, क्लियर। तो अलग-अलग बेसिकली अलग-अलग जगहों पर मिरर्स जो हैं वो लगे होते हैं, स्ट्राइक करती है बेसिकली क्या आप लोगों की, हम कह सकते हैं लाइट, और उसके बाद क्या होता है आप लोगों को अंदर जो बैठा उसको क्या करता है, दिखाई देता है। ओके, हाँ, पनडुब्बी, ठीक है भाई, चलें आगे, आगे चलें भाई, चलो नेक्स्ट। अब क्या बात करता है आप लोगों से, अब बात करता है फोनोग्राफ के बारे में। जो ऐसा यंत्र, एक ऐसा डिवाइस जो क्या कर रहा है भाई, साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है। क्या कर रहा है, साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है, ध्वनि उत्पन्न करने वाला यंत्र, यानी कि साउंड को ही उत्पन्न करने वाला, जनरेट कर देने वाला यंत्र क्या कहलाएगा आप लोगों का, फोनोग्राफ जो है वे कहलाएगा। क्या कहलाएगा भाई, फोनोग्राफ जो है वे कहलाएगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं आप लोगों से पायरोमीटर की, तो basically measure the temperature of the surface. किसी पर्टिकुलर सरफेस की बात करते हो तो टेम्परेचर, टेम्परेचर मेजर किया जा रहा है, ना तो क्वांटिटी मेजर करी जा रही है यहाँ पे, ना ही रेडिएशन मेजर की जा रही है हीट की, यहाँ पे टेम्परेचर मेजर किया जा रहा है। ये बात आप सभी ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे बोलोमीटर जैसी चीजों को मत घुसाइएगा जबरदस्ती, क्योंकि आंसर फिर यहाँ पे गलत हो जाएगा। अगर मैं बात करती हूँ measure the temperature of a surface usually use for the why very high temperature, जहां पे बहुत ज्यादा ताप रहता है ना वहां पर इस्तेमाल में लिया जाता है उस पर्टिकुलर सरफेस को क्या करने के लिए, उसका टेम्परेचर को, उसके ताप को मेजर करने के लिए, मापने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। ठीक है भाई, हाँ जी, ये यूट्यूब पे ही हो रही है प्रभात। ठीक, आगे चलते हैं, आगे क्या बात करता है, फिर बात करता है क्वार्ट्ज क्लॉक के बारे में। तो ये बेसिकली साइंटिस्ट जो होते हैं ना गाइस, उनके द्वारा, वैज्ञानिक जो होते हैं बेसिकली उनके द्वारा इस्तेमाल में ली जाने वाली क्लॉक होती है, है ना, जो माइक्रो माइक्रो सेकंड्स को भी क्या करे बताए आपको। तो वही है ये कि highly accurate clock use for the astronomical observation and their precious work. Basically astronaut, scientist, engineers द्वारा जो है ये इस्तेमाल में ली जाती है, पर्टिकुलर साइंटिस्ट, एस्ट्रोनॉट्स द्वारा। क्लियर, समझ में आ गया आप लोगों को? चलो हम्म, अच्छा, कोरोना को मापने के लिए यूज करते हैं। चलो अभी देख लें कितने, क्योंकि मेरे पीछे क्लास लगी हुई है। चलो एक ये पढ़ लेते हैं, दो चार रह गए हैं, वो आप लोग एक बार देख लेना जब मैं आपको पीडीएफ जो हूँ वो दे दूँ। दो चार हैं वो आप लोग एज एन होमवर्क, क्योंकि इनमें लिखा हुआ है साफ साफ क्या है। अगर मैं बात करूँ सिस्मोग्राफ जो है वो किस लिए इस्तेमाल में लिया जाता है, जब अर्थक्वेक आता है, जब आप लोगों का भूकंप आता है, अभी झटका लगता है। एक जनवरी को क्या हुआ था भाई, एनसीआर वाले रीजन में, हरियाणा वाले रीजन में, पंजाब वाले रीजन में क्या आया, भूकंप आया, देखा था। तो वो कितने मैग्नीट्यूड का आया है वो मापने के लिए सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल जो है वे किया जाता है। ये बेसिकली पेपर लगा हुआ होता है, इसके अंदर शीट लगी होती है, उसी को क्या करता है, जैसे जैसे भूकंप आता है वैसे वैसे क्या करता रहता है, वो पेंसिल हिलती है और ड्रॉ हो जाता है कि भाई कहाँ सबसे ज़्यादा, कौन से पॉइंट पर सबसे तेज मैग्नीट्यूड था या फिर कौन से पॉइंट पर सबसे कम था, किस समय पर आप लोगों का जो अर्थक्वेक है वो आया था जिससे शेक जो है वे हुआ था। मैंने तो अपनी लाइफ में एक ही बार एक्सपीरियंस करा है, when I was I guess when I was in a tenth standard, और हमारे पेपर थे तो पढ़ना पड़ता था भाई पूरी पूरी रात। तो रात क्या वो सुबह ही हो गई थी, चार पाँच बज रहे थे, तब मैंने सच में भूकंप को बेसिकली फील करा है कि कैसा होता है भूकंप। उसके बाद तो पता नहीं बहुत बार भूकंप आते हैं, एग्जैक्टली फील नहीं करा, फील एक ही बार ही करा है जिंदगी के अंदर। भाई इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी दे सकते हैं, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा। बहुत ही सुंदर सिस्मोग्राफ। गाइस क्लास को आप सभी लाइक कीजिएगा, ठीक है, ये इसका आंसर है, बिल्कुल करेक्ट है। और एक क्वेश्चन मैं आपको दूंगी गाइस जो कि आप लोग लगा लीजिएगा, ठीक है, और बताइएगा बेशक अगर आपको आता हो या फिर नहीं आता हो तो आप लोगों ने इसके बारे में मुझे बताना है एज एन गृह कार्य, है ना, एज एन होमवर्क जो है वो आप लोगों ने मुझे यहाँ पर इसको बताना है, इस क्वेश्चन को। क्लास मैं बंद करूँगी बिकॉज इसके पीछे खुद की ही मेरी ही क्लास है, पेड क्लास है, वो वाली क्लास लेनी है मैंने। हम्म ठीक है, मैंने तीन तीन बार करा है। अच्छा बहुत बढ़िया, चलो ठीक है। तो अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। इस वाले क्वेश्चन का होमवर्क मुझे चाहिए गाइस, एंड क्लास मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में आपको कैसी लगी, बिकॉज क्लास आप लोग बताते नहीं हो फिर फ़ायदा नहीं लगता ना, क्लास का आउटपुट भी तो दिखना चाहिए ना कि भाई आप लोगों को क्लास कैसी लगी। आप अपना रिव्यू जो है वो दे सकते हो, कॉमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए अवेलेबल है। अभी के लिए जय हिंद गाइस।